हेलो स्टूडेंट्स, एग्रीकल्चर के एक और लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो पहला क्वेश्चन स्टूडेंट्स जो आपका पेपर में पूछा जाता है, संगोलित जिसको हम लोग कहते हैं कांग्लोबेट ग्रंथि और मशरूम ग्रंथि, ये दो ग्रंथियां किसमें पाई जाती हैं ऐसा पूछ रहा है। डैश की प्रजनन प्रणाली से संबंधित ग्रंथियां हैं। तो ये ग्रंथियां पाई जाती हैं बच्चों मेल कॉकरोच में, ना कि फीमेल कॉकरोच में, नहीं वर्कर हनीबी में, जो क्या करती हैं मधुमक्खियां क्या करती हैं आपकी रानी मधुमक्खी के लिए खाना बनाती हैं, छत्ता तैयार करती हैं, ये वर्कर मधुमक्खियां कहलाती हैं, नहीं फीमेल आपके ग्रास होपर में। तो पेपर में दिए आपसे पूछा जाए, ठीक है, कि कॉन्गोवेट ग्लैंड और mushroom gland are the gland associated with the reproductive system of, तो कांगोवेल्ट, ठीक है, और मशरूम ग्लैंड जिसे हम लोग सांगोलित ग्रंथि के नाम से जानते हैं, ये पाई जाती है आपके मेल कॉकरोच में, याद रखिएगा। नेक्स्ट यदि इसी में हम लोग और यदि देखें तो जर्मन कॉकरोच का यदि जो नाम से पूछा जाता है, ठीक है, तो ब्लेटेला, ठीक है, जर्मनी का, ये आपका उसका क्या बन जाता है, वैज्ञानिक नाम बन जाता है। अमेरिकन कॉकरोच का अलग इसमें आपको, ठीक है, साइंटिफिक नेम देखने को मिलेगा। फिर आपका जो ब्राउन ब्रांडेड कॉकरोच है उसका अलग आपको साइंटिफिक नेम देखने को मिलेगा। ओरिएंटल कॉकरोच है उसका अलग मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये नाम आपको देखने को मिलते हैं कौन कौन से, ठीक है, ब्लेटेला जर्मनी का ये आपको नाम देखने को मिलेगा जर्मनी कॉकरोच का। फिर उसके बाद में आपको अमेरिकन कॉकरोच का क्या नाम देखने को मिलेगा, तो सर बोले पेलीप्लेनेटा अमेरिकाना आपको नाम देखने को मिलेगा। ब्राउन बैंडेड कॉकरोच का, ठीक है, सुपेला, ठीक है, लॉन्गी प्लेपा, ठीक है, सुपेला लॉन्गी पाल्पा जिसको हम लोग कहते हैं। ओरिएंटल ये आपका इंडिया वाला है, ये कौन सा आपका इंडिया के कॉकरोच के यदि पूछा जाता है तो क्या हो जाएगा बच्चों, ब्लेटा ओरिएंटलिस आपको नाम देखने को मिलेगा। तो आपको यदि साइंटिफिक नेम यदि कल को आता पेपर में वैज्ञानिक नाम, तो भी आपसे क्वेश्चन बनना चाहिए। फिर यदि हम इसी में बात करेंगे worker honey bee, worker honey bee यदि आपसे मधुमक्खी का पूछा जाए कि मधुमक्खी का साइंटिफिक नेम क्या होता है, वैज्ञानिक नाम क्या होता है, तो एपिस मेलिफेरा इसका क्या होता है, साइंटिफिक नेम होता है। वहीं पर यदि आपको ग्रास होपर के बारे में पूछा जाए ग्रास होपर का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, तो आपको कैलीफेरा देखने को मिल जाएगा। यदि ना मिले कैलीफेरा तो आपको नाम देखने को मिलेगा, ठीक है, ओमोसेस्टस, ठीक है, ब्रिडुलस, ओमोसेस्टस ब्रिडुलस आपको नाम देखने को मिलेगा। तो यहाँ से भी आपको क्वेश्चन पेपर में पूछे जा सकते हैं। मधुमक्खी में यदि हम बात करें तो मधु जो वर्कर मधुमक्खी होती है क्या करती है बच्चों, ठीक है, प्रजनन क्षमता नहीं होती, मतलब बच्चे पैदा नहीं करती, ये सिर्फ क्या करती है बच्चों, छत्ते के सारे काम करती है, ठीक है, हाउस हाउस कीपिंग का काम करती है, रानी मधुमक्खी को खाना खिलाती है, ठीक है, तो सारे मोम बनाना ये सारे की काम करती कौन, आपकी जो वर्कर मधुमक्खी होती है। हाउस कीपिंग, फीडिंग करना क्वीन की, ठीक है, ड्रोन्स और लार्वा कलेक्ट करना, ठीक है, नेक्टर कलेक्ट करना, वैक्स बनाना, ये काम में वो लग जाती है, याद रखेंगे आप लोग। सेकंड क्वेश्चन आपसे पेपर में जो पूछा जाता है हर बार, क्वेश्चन है आपका, प्रति वाष्पोत्सर्जन दो प्रकार के होते हैं, उपापचयी निरोधक और फिल्म बनाने वाले प्रतिवाष्पोत्सर्जक। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक उपापचय निरोधक नहीं है? ठीक है, पेपर में दिया ऐसा पूछा जाए, ठीक है, क्या पूछा जाएगा? Anti transpirants are the two types, metabolic and inhibitors and the film forming, ठीक है, anti transpirants, which one of the following is not a metabolic inhibitor. ये पेपर के लिए बहुत ही टफेस्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका यदि आप आंसर देखोगे तो इसमें एस्प्रिन होता है, ठीक है, स्पारिक, एस्कॉर्बिक एसिड होता है और फिनाइल मर्क्यूरिक एसिटेट, ये तीनों चीज़ें होती हैं। कौन सी नहीं होती तो वो सिलिकॉन ऑयल नहीं होता है, ठीक है। इस बात का आप विशेष ध्यान रखेंगे। तो आपको कौन कौन सी चीज़ें देखने को मिलेंगी उसका नाम देख लीजिए आप लोग, ठीक है। आपका फेनिल मर्क्यूरिक एसिटेट्स आपको देखने को मिलेगा, एस्प्रिन शामिल है। फिल्म बनाने वाले एंटी, ठीक है, ट्रांसपेरेंट्स पत्ती की तरह एक क्या होते हैं, रंगहीन फिल्म बनाते हैं जो गैसों के प्रसार की अनुमति देता है लेकिन जलवाष्प नहीं। उदाहरण में सिलिकॉन तेल और मोम, ये अलग चीज़ हो जाती हैं, ठीक है। सिलिकॉन ऑयल और आपका जो मोम वगैरह रहता है ये चीज़ अलग हो जाती। तो कौन कौन से होते हैं उपापचय निरोधक में, तो आपसे पेपर में पूछा है तो एस्प्रिन होता है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है और फिनाइल मर्क्यूरिक एसिटेट ये होता है, सिलिकॉन ऑयल नहीं होता है। तो इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो गया था आपका, ठीक है, सिलिकॉन ऑयल हो जाता है। तो जो नहीं है तो वो सिलिकॉन ऑयल नहीं होगा। तो पेपर में ऐसे हाई लेवल के क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलेंगे। और भी यदि आप डिटेल में इनके बारे में जानना चाहते हैं, हम ये क्वेश्चन सीरीज लगा रहे हैं। यदि आप इन सारे टॉपिक को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप SCIENCE ZONE Academy कोचिंग में एक दिन डेमो क्लास जरूर लेकर देखिए और डेमो लगाकर देखिए। यदि आपको क्लास पसंद आती है तो काफ़ी कम फीस जमा करके आप क्लास को ले सकते हैं। हमारी क्लास चलती है गूगल मीट पर। आप हमें कोचिंग लेने के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं nine four zero seven three eight four zero four two पर। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पर हमें मैसेज भी कर सकते हैं और कॉल भी कर सकते हैं। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, क्या है, a resistance of 10 ohms connected across a cell of EMF 12 volt draws the current of 1.1, ठीक है, ampere, find the internal resistance of the cell. विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट के एक सेल से जुड़ा 10 ओम का एक प्रतिरोध 1.1 एम्पियर को परिपथ में प्रवाहित करता है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। जब भी आपसे इंटरनल रेसिस्टेंस पूछा जाए, इंटरनल रेसिस्टेंस पूछा जाए तो फॉर्मूला क्या बन जाता है, V इक्वल टू होता है आपका V equal to I bracket में आर एल प्लस आर, ये फॉर्मूला होता है आपका, ठीक है। तो ये फॉर्मूले को आप कैसे कंपेयर करेंगे इसमें, तो V की वैल्यू क्या है आपके पास में, 12 वोल्ट है, आप यहाँ पर पुट कर सकते हैं। जब भी आपसे क्या पूछा जाए, इंटरनल रेसिस्टेंस पूछा जाए तो आप ये फॉर्मूला लगाएंगे। I की वैल्यू आपके पास में 1.1, आर एल की वैल्यू क्या है आपके पास में 10, आर मीन्स आपका रेसिस्टेंस हो गया 10 हो गया आपके पास में, और ये आर जैसे का वैसा आपको स्मॉल आर निकालना था, मतलब ये वोल्ट दिया मतलब ये वी की वैल्यू हो गई, ये 1.1 दिया मतलब ये आपका आई मतलब एम्पियर, एम्पियर में हो गया आपका धारा जो हो गया एम्पियर में, और ये आपका क्या हो गया आर का मान, ये कैपिटल आर का मान हो जाएगा आपका, ये आपका वी का मान हो जाएगा और ये आपका आई का मान। क्लियर है क्या? आपको पता है रेसिस्टेंस दिया हुआ, रेसिस्टेंस मीन्स क्या दिया हुआ है, ये आपको आर दिया हुआ है, आपको ईएमएफ दिया हुआ है, मतलब ये आपको क्या दिया हुआ है, वी का मान दिया है, आपको वोल्ट में दिया है, तो ये फॉर्मूला लगा दिया आपने। तो 12 का 12 अपॉन 1.1 क्या हो जाएगा, इसके अपॉन में चला जाएगा, इक्वल टू 10 का 10 प्लस आर का आर. पॉइंट हटा, पॉइंट हटा तो क्या लग गया उसका, एक जीरो लग गया, ऊपर एक नंबर था तो एक नंबर का जीरो लग गया। अब क्या हो गया ये, और सर 120 अपॉन हो गया 11 इक्वल टू में 10 प्लस आर हो गया। अब ये 10 प्लस में इधर जाएगा तो किसमें चला जाएगा, किसमें चला जाएगा, माइनस में चला जाएगा। इक्वल प्लस में था तो किसमें चला गया, माइनस में चला गया यहाँ पर। अब एलसीएम कुछ नहीं तो क्या होगा, एक होगा, तो 120 माइनस ये 11 का गुणा 10 के साथ होगा क्योंकि इसके अपॉन में कुछ नहीं, तो 11 का 10 के साथ करेंगे क्योंकि इसके अपॉन में कुछ नहीं था। हर बार ऐसे करते हैं कि यदि इसके अपॉन में यदि 1 है तो इसका मल्टीप्लाई इसके साथ कर देंगे, क्या हो जाएगा, ग्यारह दहम एक सौ दस बटे में क्या था नीचे 11 था तो 11 जैसे का वैसा इक्वल टू आर का आर. अब क्या आंसर हो जाएगा, 110 में से आपका 120 में से 110 गया तो क्या बचेगा सर, 10 बटे क्या हो गया 11 इक्वल टू में आर. यदि आप भाग देंगे तो जीरो दशमलव नौ जीरो के आसपास आपका आर का माना जाएगा और रेसिस्टेंस की यूनिट होती है आपकी ओम। तो ये क्या हो गया आपका आंसर, आर इक्वल टू क्या हो गया जीरो पॉइंट, ठीक है, नाइन जीरो, ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। तो ये था उसका करेक्ट आंसर। इस लेवल के भी आपको पेपर में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जब भी आपसे इंटरनल रेसिस्टेंस आए तो आपको ये फॉर्मूला लगाना है, V equal to I bracket में आई, ठीक है, R L plus R, R L मतलब कैपिटल आर है और स्मॉल आर आपको निकालना होता है इंटरनल, और ये हो गया आपका एक्सटर्नल के लिए। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। आपका बहुत आईएमपी क्वेश्चन है, ये नए ट्रेंडिंग में क्वेश्चन चल रहे हैं अभी फिलहाल, ठीक है। केमिस्ट्री का एक क्वेश्चन आया हुआ है पेपर में आपका। क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा बच्चों, identify the particle compounds when P nine twenty nine undergoes, ठीक है, radioactive disintegration to yield S I, मतलब सिलिकॉन दिया हुआ है, 29 दिया हुआ है। जब उस कण को पहचानिए जब पी ट्वेंटी नाइन और एस आई ट्वेंटी नाइन उपज के रेडियोधर्मी विघटन से होकर गुजरता है। तो ये जब दोनों सेम टू सेम दिखाई दें, सेम टू सेम यदि दिखाई तो समझ जाना वो पॉजिटिव होगा। जब भी सेम टू सेम कोई भी दिखाया जाए पॉजिटिव होगा, क्योंकि जो आपका पॉजिट्रॉन जो होता है, आपका पॉजिट्रॉन का मतलब होता है कि दोनों पॉजिटिव होंगे। साथ ही साथ में लिखा हुआ है पार्टिकल जो होंगे विथ द सेम मास, दोनों सेम मास के होंगे, and electron but with one unit of positive charge, दोनों में एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज होगा। और याद रखेंगे दोनों के मास क्या होंगे बच्चों, सेम होंगे। तो जब भी आपको सेम आए तो आप याद रखिएगा। अब पेपर में आपको नेक्स्ट टाइम अल्फा पार्टिकल और बीटा पार्टिकल भी पूछा जा सकता है। यदि सेम होंगे तो आपका वो पॉजिट्रॉन होगा, अलग-अलग यदि होंगे तो क्या होगा, अल्फा पार्टिकल यदि आए पेपर में तो क्या कंडीशन होगी, हाई एनर्जी होगा जैसे हीलियम, ठीक है, न्यूक्लियॉन की यदि हम बात करें तो consistence of the two proton और टू न्यूट्रॉन होंगे, मतलब दोनों में टू टू देखने को मिलेंगे आपको। क्या देखने को मिलेंगे? टू टू। जैसे इसमें एच ई का क्या था आपका फोर था, इसका टू था, ठीक है। यहाँ पर यदि कोई और नंबर ले लो उसका भी टू और फोर, तो आपको ये कंडीशन देखने को मिलेंगे। टू प्रोटॉन होंगे दोनों में, दोनों के बीच डिफरेंस किसका है? टू का है, और टू ही क्या है आपके न्यूट्रॉन है। इस कंडीशन में बोलेंगे हाई इलेक्ट्रॉन होंगे बीटा पार्टिकल में, बीटा पार्टिकल में हाई इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, ठीक है, ये कंडीशन होगी। पॉजिट्रॉन की कंडीशन थी कि सेम आपका मास होना चाहिए। प्रोटॉन की कंडीशन होना चाहिए कि हाइड्रोजन एटम होना चाहिए उसमें। न्यूट्रॉन की कंडीशन होना चाहिए कि उसमें क्या होना चाहिए, पार्टिकल विद अ मास होना चाहिए इक्वल द प्रोटॉन हाफ होना चाहिए उसके, ठीक है। लेकिन बट क्या होना चाहिए, नो चार्ज, उस पर कोई चार्ज नहीं होना चाहिए, चार्ज लेस होना चाहिए। मतलब क्या होना चाहिए, न्यूट्रॉन पे चार्ज जीरो होना चाहिए, याद रखेंगे आप लोग। गामा रेस क्या होती है, वेरी हाई एनर्जी इलेक्ट्रो, ठीक है, मैग्नेटिक रेडिएशन होता है गामा रे में। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका ये नया ट्रेंडिंग क्वेश्चन चल रहा है अभी आपके एग्रीकल्चर के पेपर में, तो यहाँ से पेपर में क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका वो भी देख लेते हैं जरा फटाफट, ठीक है। क्या क्वेश्चन था आपका, वन किलो, ठीक है, calories of heat energy correspondeds to how many joules in M K S system. मतलब एक किलो कैलोरी उष्मा ऊर्जा को एम के एस प्रणाली में कितने जूल के अनुरूप बांटा जाता है। तो भाई एक कैलोरी यदि आपसे पेपर में पूछा जाए एक किलो, ठीक है, एक किलो और कैलोरी दी आपसे पेपर में दी आती पेपर में एक किलो, ठीक है, आपसे पेपर में क्या पूछा जाए, कैलोरीज यदि पेपर में पूछा जाता है तो उसकी वैल्यू आपका ये होती है, ठीक है, कितना होता है, इकतालीस चौरासी जूल होती है। कितना होता है, इकतालीस चौरासी जूल होती है। चार हज़ार एक सौ चौरासी जूल होते हैं किसमें, four thousand one hundred eighty four joule होते हैं एक किलो कैलोरी में। ये याद रखिएगा, पेपर में यदि पूछा जाए तो ये उसका आंसर ही है। जैसे आपसे कोई पूछा जाए भाई एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते, तो आप डायरेक्ट क्या लिख दोगे, एक हज़ार ग्राम। वैसे ही एक किलो कैलोरी उष्मा में कितने जूल होते हैं, तो चार हज़ार एक सौ चौरासी जूल होते हैं। ये फैक्ट बेस्ड एक क्वेश्चन था, तो ये काफ़ी टफेस्ट क्वेश्चन थे, आपको समझ में आए होंगे। यदि आपको और कोई डाउट है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करें। वीडियो यदि पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करें, और हम ऐसे ही नए वीडियो लेकर आएंगे आपके लिए। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलते हैं अन्य वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।